हेलो इबरिवान वेलकम टो इस चल्म गवर्मेंट जब विजन आज तोड़े इन इस वीडियो आपको सेलेक्शन प्रोसेजर क्या होगा स्टेप बाइ स्टेप देखेंगे आपका इसमें यहां पर वेटिंग लिस्ट की क्या प्रोसेजर होगी पूरा डिटेल आपको वेटि आपको step by step समझाएंगे उससे पहले कुछ important बाते आपसे बताने उससे पहले कुछ important बाते शेयर करने थी देखें मैं आपको वीडियो डेली वाइस प्रोवाइड नहीं कर बाता हूं उसके पीछे कुछ ने कुछ important डेजन होता है उसके आपको मैं इस वीडियो में आपको यही सब आपको बता देता हूं देखें मेरा work pressure होता है job के साथ हमको क्या-क्या अलग चीजे और भी करनी पड़ती है मेरा 31 में को civil service का exam है UPSC का तो उसके लिए मुझे preparation करनी पड़ती है आपको उसके लिए time निकालना पड़ता है तो मेरा load इसके वज़े से बढ़ जाता ह है साथ ही साथ आपको making video for you all आपके लिए making मुझे video बनानी पड़ती है YouTube जो कि आपको जिस exam के recording आपको जरूरत पड़ती है मैं उसके content तयार करके उसके video सूट करना पड़ता है सूट करके आपको content wise अच्छे content wise आपको provide करना पड़ता है इसलिए मुझे video लाने में थोड़ा सा difficult हो जाता है लेकि तब भी हम आपको अपना night का जो भी time होता है utilize करके मैं आपको अक्सर night में video provide कर देता हूँ इसलिए तो अगर मैं video provide नहीं कर पाता है इसलिए मैं आपको ज्यादा video provide नहीं कर पाता हूँ लेकि मेरी कोशिस पूरी होती है कि मैं आपके exams के साथ जो भी ज्यादा requirement होती है आपके video के मैं उसको तयार कर पाऊं आपके बहुत सारे comment आते है कि इस भी video बनाए इस भी video बनना चाहिए इस भी video आपके queries को से साथ video clear करनी पड़ती है तो उस पर मैं जल्दी से जल्दी video बनाने कोशिस करता हूँ जो भी आपका exam से regarding जो important होता है उसमें जल्दी ही बना के तयार करता हूँ कुछ student के comments जो होते हैं थोड़ा सा pending में रखना पड़ता है क्योंकि अगर वह exams या किसी चीसे important थोड़ा कम होता है मैं pending में रखता हूँ कि उसको बाद में तयार कर लोगा क्योंकि exams पहले होता है इसलिए मैं तो आपको इस बात से बुरा नहीं माना कि अपने suggestion दिया आप वीडियो में तयार नहीं कर पाता हूँ कर पाया हूँ तो इससे आपको बुरा नहीं मानना मानिएगा और जरूर इ कि मैं कोई content आपको सही नहीं दे पाया जल्दी बाजी में तो आपको इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा जिसे मुझे एक motivation मिलता है कि मैं आपको वीडियो content जो दे रहा हूँ आपको पसंद आ रही है तो एक मुझे positive-ness मिलती है जिसे मैं आपको उसके लिए कारियर होता है इसको clear करने को सिस करता हूँ इसको reply करता हूँ तो इसलिए में भी time लगता है तब भी मैं आपको सारे सभी लोग के comments को read करके reply जरूर ही करता हूँ तो आप किसी बात का बुरा मत माने और अगर कोई content बुरा भी जाता है तो इस video जरूर लाइक कीजिएगा और एक्जाम के लिए अपना 100% effort दे पाएं मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी कोई जिस एक्जाम के तयारी कर रहे है उसमें आपको success मिले हाँ अगर अगर आप UPSC की related कोई exam अगर UPSC civil service related कोई आपको information चाहिए तो आप मुझसे पूस सकते हैं preparation के regarding अगर आपको कोई जैनकारी नहीं है UPSC की तो आप मुझसे पूछ सकते हैं मैं उसके जरूर आपको help करूँगा जो भी मुझसे बन सकता है उसके regarding के आपको कैसे तयारी करना चाहिए कुछ भी जो भी आपके queries आप मुझे comment बस जरूर पूचिए मैं उसके जरूर आपको reply दूँगा बस मेरे तरस यही solution है आपको कि अपना exam के लिए 100% effort लगा दो और exam करके आपके जो भी problems है school एक side करकी अपना exam को focus करिए और अपना exam में base दीजिए जिसे आपका selection हो पाए बस मेरा यही motive होता है कि आप अपने सही direction पे guidance मिल पाए और आप उस पे चल कर अपना success हासिल कर पाओ तो चलिए अब start करते हैं वीडियो ठीक है call India MTK requirement के लिए selection procedure का जो step by step हम कैसे आपका selection किया जाता है उसको आप पहले समझ लेते है आपका result your result with cutoff will be published आपका time आपका जल्दी आपको publish कर दिया जाएगा उसकी में आपको क्या होगा three time subsequent will be selected for interview call तीन एक seat के लिए तीन बच्च के लिए काल किया जायेगा तो आपको इंटर्व्यू के लिए जाना होगा की interview call बहुत important बन जाता है मैं आपको बताँगा इसका importance आपको कहां मिलने माला है तो आगे मैं next studio मीं बताऊगा की interview call आपके लिए कितना important होगा और कितना हम role apply करेगा आपकी selections के लिए आपका पहले आइंटर्विऊ बारे मता देते हैं इंटर्विऊ के अपका 10 माक्ष का होगा अन्टर्विऊ के कर वा इंटर्विऊ के पुछ गार्डव्य आपको जो भी अफ़ाय रहा है या कुछ कह रहा है तो आपको ऄसे पर ध्यान नहीं देना है आपका जो भी होता है honest से आपका interview होगा आपको interview के लिए तैयारी करने चाहिए कि बहुत ही major role play करेगा आपका marks तो इस पर आपको ध्यान देना है आपको prepare करना है आगे देखते हैं आपका जब interview हो जागा उसके बाद आपको क्या करना पड़ता है आपका उसके बाद list आता है आपको जितने भी seat होती है उन पर जो भी बच्चे eligible हो जाते हैं उनको उनकी list निकलती है इसमें आपके marks नहीं सो करेंगे वल्ली आपका list में आपका नाम आएगा और आपको आगे के लिए step के लिए forward कर दिया जाता है आगला आपका जो step होता है medical document होता है medical document में आपको list प यह your self मतलब आपको खुद ही करना पड़ेगा इस चीज़को आपको यह नहीं होगा कि आप medical के लिए जाओगे वहाँ पर एक doctor होगा यह आपका medical लेगा ऐसा कुछ नहीं आपको सब अपने आप तयार कराना पड़ेगा तयार करके legal document आपको लेके DAV date पर जाना पड़ेगा नेक्स्ट आपका आता है document verification आपका document verification के लिए आपको यह सारे जो document बने होंगे और भी जो इस्टरा document होगा आपको लेके जाना पड़ेगा वहाँ पर आपका document verification होगा जिससे आपको next stage के लिए forward कर दिया जाएगा next stage आपका आता है joining later आपको joining date दे जाएगी अब joining date जब आपको joining date पर आपको join करना होता है तो आपको जो भी selected candidate होंगे वो आपको उनको जाके उस date को join करना होता है अब यहाँ पर क्या होता है सारे बच्चे join करने के लिए नहीं जाते क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो student होते हैं उनका कई और PSS में हो जाता है तो वो seat को छोड़ देते हैं वो उस पर join नहीं करते हैं तो यहाँ से आपका major role apply हो जाता है waiting list का procedure अब वेटिंग लिस्ट का procedure क्या है देखे दू टाइंस वेटिंग लिस्ट आपका लिस्ट पब्लिस की जाएगी ठीक है कि लाज्ट टाइम जो हुआ था लाज्ट टाइम निकला था वो डिपेंड करता है नमबर आप सीट कितने बेकेंट रहते हैं अब जो भी आपके student ज कबर करने के लिए वो अपना वेटिंग लिस्ट को तयार करते हैं तो वेटिंग लिस्ट टू टाइम निकला था लास्ट टाइम जिसमें लगबग सभी जो भी इंटर्वी कॉल के लिए बच्चे आया थी उनका सेलेक्शन हुआ था मेरे एक साथ का जो student था मेरे फ्रेंड उसका सेकेंड टाइम में उसका सेलेक्शन हुआ था तो अगर आपके इंटर्वी कॉल आ रहे है तो आपको 80-90% सोच के चलना है कि आपका सेलेक्शन के लिए नाम जरूर आएगा तो आप हमेशा आपको मोटिवेटेट रहना है और आप अगला प्रिप्रिशन करते रहना ह अब देगि वेटेंग लिस्ट को कैसे त्यार किया जाता है उसको देख लेते हैं वेटेंग लिस्ट आपके युट होगा थोड़ा सlike जिसे अपका first time में लिस्ट आती है तो उसमें cutoff को high कर देते हैं मतल crate 5 नहीं करेंगी और उनको bio करेंगे जब ways thingsाशन होगे आपको ले जब उसमें भी वेकेंट हो जाता है तो आपका सेकेंड लिस्ट रैयर की जाती है वालनी दो जट्रेंट विल बी इन वेटिंग लिस्ट वू अटेंड इंटर्वियू कॉल अगर आपने इंटर्वियू कॉल अटेंड किया है तो इसका मतलब आपके पास 80-90 परसंट चांस बन जाता है कि आपके पास चांसे जरूर होंगी आपके लिस्ट में आने की तो फिरेंट्स यह थे आपके selection procedure आपका कोल इंडिया कैसे process काम करता है selection का वसक के बारे में अगर आपको भी कोई आपके पास कोईरी कोमेंटस हो तो आप मुझे कमेंट बाक्स में धूर सकती अगर कोई प्रावल्म नहें तो रिगाडिंग कोल इंडीया अगर कोई सजीशन मुझे देना तो आप कमेंट exactly है और मैं उपको मैंच करना तो ये जरूर देख लेजी बॉक्स में प्रवाइट कर दूँ वहां से आपको चेक कर सकते हैं आपका मार्च क्या है कितने मार्च में आपका कटाप जाएगा जो भी है मैं उसके पूरे डिटेल बोडिंग वाइस करा दिया हूं तो वहां पर एक प्रोक्स वही कटाप हो रहने के चांसेज है आपको तो वहां से आप मैच कर सकते हैं और कोई आपको पास डाउट हो तो मुझे कमेंट बाज जरू पूछे और इस वीडियो को जरूर लाइक किजिए अगर आपको पसंद आएग तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा शेयर कीजिए और इस चैनल आपको इंगलीज की वीडियो चाहिए तो आप इस चैनल का लिंक आपको दे दूँगा वहां से जाकर आप उस वीडियो को वाच कर सकते हैं देख सकते हैं और उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं ओके थैंक यू वेर्य मच और गुड लग